हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सातवीं कक्षा के एक इम्पोर्टेंट चैप्टर जीवों में श्वसन के बारे में पढ़ेंगे। श्वसन से पहले सांस लेना क्या होता है? वायु को नाक या मुंह के द्वारा लेना व छोड़ना सांस लेना कहलाता है। श्वसन एक लंबी प्रक्रिया है। सांस लेना श्वसन प्रक्रिया का ही एक हिस्सा है। श्वसन क्या होता है? श्वसन में शरीर की कोशिकाओं में ऑक्सीजन जाकर ग्लूकोज अर्थात भोजन का विखंडन करती है और इससे ऊर्जा उत्पन्न होती है। इस लंबे प्रोसेस को श्वसन कहते हैं। श्वसन प्रक्रिया में कोशिकाओं में ऑक्सीजन जाती है, यह ऑक्सीजन भोजन का या कह लीजिए ग्लूकोज का विखंडन करती है, इससे ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसे श्वसन कहते हैं। श्वसन दो प्रकार का होता है, वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन। हम सब वायवीय श्वसन करते हैं, पशु पक्षी वायवीय श्वसन करते हैं। नाम से जाहिर है, वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में, वायु की उपस्थिति में होती है, जिसमें ग्लूकोज का विखंडन होकर, ग्लूकोज का टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा में परिवर्तन होता है। अर्थात ग्लूकोज का विखंडन होकर यह कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा उत्पन्न करती है। जिस ऊर्जा से हम सभी विभिन्न प्रकार के काम करते हैं, भागना, दौड़ना, खेलना, कूदना, इन सब में ऊर्जा की आवश्यकता होती है और यह ऊर्जा ग्लूकोज के विखंडन के कारण उत्पन्न होती है। अवायवीय श्वसन वायु की अनुपस्थिति में अर्थात ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज का विखंडन होकर, ग्लूकोज टूटकर अल्कोहल, कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऊर्जा उत्पन्न करती है। अवायवीय श्वसन यीस्ट नाम के जंतु में होता है। इसका मतलब यीस्ट बिना ऑक्सीजन के भी रह सकता है। यीस्ट में अवायवीय श्वसन होता है। हमारी मांसपेशियों में भी कभी-कभी जब हम ज़्यादा व्यायाम करते हैं, खेलते कूदते ज़्यादा हैं, तो हमारी हाथों या पैरों की मांसपेशियों में ऐंठन हो जाती है। जब हम ज़्यादा व्यायाम करते हैं तो हम हमें ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हमारी मांसपेशियों को ज़्यादा ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए जब ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं हो पाती तो हमारी मांसपेशियों में भी कभी-कभी अवायवीय श्वसन होता है और हमारी मांसपेशियों में ग्लूकोज का विखंडन होकर लैक्टिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा उत्पन्न होती है। ये मांसपेशियों की ऐंठन लैक्टिक अम्ल के इकट्ठा होने के कारण होती है। वायवीय श्वसन में ऊर्जा की मात्रा अधिक उत्पन्न होती है, जबकि अवायवीय श्वसन में ऊर्जा की मात्रा कम उत्पन्न होती है। सांस लेने के लिए हम दो प्रकार की क्रियाएं करते हैं, अंतःश्वसन और उच्छ्वसन। अंतःश्वसन ऑक्सीजन समृद्ध वायु अंदर लेना, जिस वायु में ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है वह हम शरीर के अंदर लेते हैं, इसे अंतःश्वसन कहते हैं। जबकि उच्छ्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध वायु को बाहर निकालते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जिस वायु में अधिक होती है वो हम बाहर निकालते हैं, तो इस क्रिया को उच्छ्वसन कहते हैं। श्वसन दर क्या होती है? हम एक मिनट में जितनी बार सांस लेते हैं, अर्थात एक मिनट में जितनी अंतःश्वसन या उच्छ्वसन करते हैं, वह हमारी श्वसन दर कहलाती है। विश्राम की अवस्था में श्वसन दर 15 से 18 होती है, जबकि कई बार हम व्यायाम कर रहे होते हैं, खेल रहे होते हैं या दौड़ लगा रहे होते हैं, तो श्वसन दर 25 श्वसन प्रति मिनट भी हो जाती है। हम श्वास कैसे लेते हैं? आप सभी जानते हैं, हम श्वास नथुनों के द्वारा, नाक के द्वारा या मुंह के द्वारा लेते हैं। वायु नथुनों से या मुंह से, नथुनों के नासा द्वार से होते हुए अंतःश्वसन करते हैं। ये वायु नासा गुहा से श्वास नली में जाती है और फिर यह वायु फेफड़ों के फुफ्फुस तक चली जाती है। फेफड़े पसलियों से घिरे होते हैं। आप सभी जानते हैं हमारे जो ये जो वक्ष है, छाती है, इसमें जो अस्थियां हैं, अस्थियों का एक पिंजर है, इसको हम पसलियां कहते हैं। फेफड़े पसलियों के अंदर सुरक्षित रहते हैं। फेफड़े वक्ष गुहा में स्थित होते हैं। वक्ष गुहा छाती के अंदर का जो भाग है जिसको हम थोरेसिक कैविटी कहते हैं, फेफड़े इस थोरेसिक कैविटी अर्थात वक्ष गुहा में स्थित होते हैं, जिसे डायाफ्राम आधार प्रदान करता है। ये वाला जो डायाफ्राम है, ये डायाफ्राम का हिस्सा है, ये आधार प्रदान कर रहा है, इसके ऊपर फेफड़े हैं। ये जो अस्थियां दिखाई दे रही हैं, अस्थियों का जो पिंजर है, इसको हम पसलियां बोलते हैं। इन पसलियों के अंदर और डायाफ्राम के ऊपर फेफड़े उपस्थित होते हैं। जब हम अंतःश्वसन करते हैं अर्थात सांस को अंदर लेते हैं, तो पसलियां ऊपर की तरफ या कह लीजिए बाहर की ओर गति करती हैं। पसलियां जब हम अंतःश्वसन करते हैं तो पसलियां ऊपर की तरफ या बाहर की तरफ गति करती हैं, जबकि डायाफ्राम अंदर की तरफ, डायाफ्राम यूं कह लीजिए नीचे की ओर गति करता है। जब हम सांस लेते हैं तो वायु अंदर इंटर करती है, डायाफ्राम नीचे की तरफ गति करता है।
पसलियां ऊपर आ जाती है। इससे उलट जब उच्छ्वसन करते हैं, उच्छ्वसन का मतलब वायु बाहर निकालते हैं, तो डायाफ्राम ऊपर की तरफ जाता है। जब हम उच्छ्वसन करते हैं तो पसलियां नीचे आ जाती हैं, अंदर की तरफ आ जाती है और डायाफ्राम ऊपर की तरफ गति करता है। वक्ष गुहा अर्थात थोरेसिक कैविटी का आयतन कम और वायु में कम कब होता है? थोरेसिक कैविटी का आयतन वॉल्यूम कम कब हो जाता है? जब वायु फेफड़ों से बाहर आती है। जब वायु फेफड़ों से बाहर आती है डायाफ्राम ऊपर की तरफ चला जाता है, आयतन थोरेसिक कैविटी का कम हो जाता है। अन्य जंतुओं में श्वसन, कॉकरोच में श्वसन, कॉकरोच की के शरीर पर बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिनको हम श्वास रंध्र बोलते हैं। श्वास रंध्रों की सहायता से कॉकरोच कॉकरोच में श्वसन होता है। अन्य जो कीट है उनके अंदर जो गैसों का विनिमय है, गैसों का आदान प्रदान है, उसके लिए वायु नलियों का एक जाल होता है जिसको श्वास प्रणाल या वातक कहते हैं। केंचुए की त्वचा आपने देखी होगी, गिल्ली त्वचा रहती है। केंचुआ उस अपनी त्वचा के द्वारा श्वसन करता है, जबकि मछली पानी में रहने वाला जीव है। मछलियों में क्लोम या गिल्स होते हैं। क्लोम या गिल्स के द्वारा पानी में घुली हुई ऑक्सीजन को मछलियां ग्रहण कर सकती हैं। क्या पादप भी श्वसन करते हैं? पौधे भी श्वसन करते हैं? हाँ, पौधों को भी, पादप को भी ऊर्जा लेने के लिए श्वसन की आवश्यकता होती है। पौधे के लगभग सभी भाग श्वसन करते हैं। पादप की पत्तियों में बहुत छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनको हम रंध्र या स्टोमेटा कहते हैं। तो पादप की पत्तियों में श्वसन रंध्र के द्वारा, स्टोमेटा के द्वारा होता है, जबकि जड़ों में बहुत छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनको मूल रोम कहते हैं। जड़ें मूल रोम की सहायता से मिट्टी के कणों के बीच में जो वायु होती है उस वायु को ग्रहण करते हैं। तो ये था सातवीं कक्षा का जीवों में श्वसन। अगले वीडियो में हम अगला चैप्टर लेके आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।